यकृतदाल्योदर क्या होता है? यकृतदाल्योदर मतलब जैसे आचार्य हैं जो उन्होंने अलग से किस कोई चैप्टर में अलग से वर्णन नहीं किया यकृतदाल्योदर का। जब उन्होंने वात मतलब जो उदर रोग है उनको डिस्क्राइब किया ना कि आठ प्रकार के होते हैं, तो वहां पे वातोदर है, पित्त है, कफोदर है, सन्निपातोदर है, जलोदर है, या फिर उसमें आया था हमारा प्लीहोदर। तो प्लीहोदर बताने के बाद ऐसा बोलते हैं कि प्लीहोदर के समान इसके हेतु संप्राप्ति लक्षण होते हैं, बट जो शोथ वाम पार्श्व में ना होके दक्षिण पार्श्व में हो उसको जो है वो यकृतदाल्योदर बोल दिया, क्योंकि लीवर हमारा राइट साइड में है। तो यकृतदाल्योदर जो है वो इसका वर्णन आचार्य चरक ने तो इसी प्रकार से किया कि जब ये जो शोथ है, मतलब जो प्लीहोदर वाली कंडीशन बता के कि जब ये शोथ वाम पार्श्व में ना होकर दक्षिण पार्श्व में हो उसको बोलते हैं यकृतदाल्योदर। जो हमारे आचार्य सुश्रुत हैं उन्होंने भी बोला कि प्लीहोदर के समान इसके हेतु संप्राप्ति और लक्षण होते हैं। तो क्या होगे इसके हेतु? विदाही अन्नपान या अभिसंधि आहार विहार का सेवन। संप्राप्ति क्या है? निदानों के सेवन से जो कफ है और रक्त है वो दूषित हो जाएगा, यानी कफ और रक्त मेन दोष बोले दूषित हो जाएंगे, जिसकी वजह से जो यकृत होता है यानी लीवर है वो कॉन्टिन्यूअसली साइज में ग्रो करता रहता है, निरंतर वृद्धि को प्राप्त होता रहता है, जिसको बोलते हैं यकृतदाल्योदर। इसके लक्षण क्या आते हैं? ये तो होगा ही कि यकृत की वृद्धि हो रही है, प्लस में मंद ज्वर होगा पेशेंट को, अग्नि मंद हो जाएगी, दुर्बलता होगी उसको, पांडुता होगी, दाह, गौरवता, मूर्छा। चिकित्सा की बात करें जो जो हमने प्लीहोदर की चिकित्सा पढ़ी थी एज it is वही होती है, बस जो उसमें कर्म या जो प्रोसीजर आप लेफ्ट साइड कर रहे थे अब इसमें राइट साइड में करने होंगे। मतलब पहले पेशेंट को स्नेहन कराना है, स्वेदन कराना है, इसके बाद पेशेंट को दधि युक्त भोजन देके जो उसकी दाहिनी कूर पर संधि होती है ना, राइट साइड की जो एल्बो जॉइंट है वहां की सिरा वेध करने को बोला। और इस टाइम पे यकृत जो होता है उसका मर्दन करते रहना है, मतलब उसको थोड़ा मसाज देते रहना है। फिर वमन और विरेचन से शरीर की शुद्धि करनी है, प्लास्क क्षारोदक का पान कराना है, षटपल घृत देना है पेशेंट को। और अगर बात करें अग्निकर्म की तो जो राइट हमारी रिस्ट जॉइंट है यानी दक्षिण मणिबंध है जो, उसको थोड़ा झुका झुकाकर मतलब थोड़ा मोड़कर जो राइट थंब होता है, जो अंगुष्ठ है, उसके समीप की उन्नत सिरा का अग्निकर्म करने को बोला। और आचार्य चरक ने बोला स्नेहन कराइए, स्वेदन दें, विरेचन कराएं, निरूह बस्ती, अनुवासन बस्ती, इनसे भी ठीक ना हो फिर सिरावेध और अग्निकर्म आप कर सकते हैं। इसको आप मॉडर्न में कोरिलेट कर सकते हैं Hepatomegaly से। So what is hepatomegaly? It is a condition of having an enlarged liver. ठीक है, ये नॉन स्पेसिफिक मेडिकल साइन है हैविंग एनी कॉजेज को। वैसे तो ये Hepatomegaly खुद एक कोई ऐसी नहीं है, एज अ किसी और डिजीज के एज अ सिम्टम या साइन ये मिल सकता है। तो इसके बहुत सारे कॉजेज हो सकते हैं, इन्फेक्शियस कॉजेज भी, ट्यूमर भी हो सकता है या फिर कोई मेटाबॉलिक डिसऑर्डर। तो इसको हम डिटेल में अगर पढ़ें, कॉजेज क्या होते हैं Hepatomegaly के, इन्फेक्शन ऑफ लीवर, ट्यूमर हो सकता है, असाइटिस हो सकता है, जॉन्डिस हो गया, हेपेटाइटिस हो गया, पोर्टल हाइपरटेंशन हो गया, हिपैटिक फेलियर हो सकता है, मलेरिया हो सकता है, अल्कोहलिक अब्यूज करता हो पेशेंट, मतलब अल्कोहल बहुत ज्यादा ले रहा है, या फिर हीमोलिटिक एनीमिया है इसकी वजह से, या Liver abscess है तो उसमें भी Hepatomegaly देखने को मिलेगी। देन हम बात करते हैं ऐसे पेशेंट की आप इन्वेस्टिगेशन क्या-क्या कराएंगे, तो फिजिकल एग्जामिनेशन एक तो उससे ही पता चल जाएगा जब आप पालपेट करेंगे उसके एब्डोमेन को। उसके बाद सीबीसी कराएंगे। अब आपको कॉज जानना है, आपको पता तो चल गया कि उसको प्रॉब्लम है Hepatomegaly फिजिकल एग्जामिनेशन से, लेकिन क्या कॉज है उसको जानने के लिए सीबीसी कराएंगे, एलएफटी कराएंगे पेशेंट का, यूरिन एग्जामिनेशन, स्टूल एग्जामिनेशन करा सकते हैं, यूएसजी कराएंगे या ईआरसीपी, सीटी स्कैन करा सकते हैं। ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो पेशेंट को बेड रेस्ट देंगे, एंटीबायोटिक्स देंगे। अगर कार्सिनोमा की वजह से है तो हम क्या कराएंगे, सर्जरी कराएंगे या रेडियोथेरेपी देते हैं पेशेंट को, और अकॉर्डिंग टू कॉज ट्रीटमेंट करेंगे। मलेरिया कॉज है तो मलेरिया को ट्रीट करो, ट्यूमर है तो ट्यूमर का ट्रीटमेंट करते हैं, तो अकॉर्डिंग टू कॉज ट्रीटमेंट किया जाता है। तो ये हमारा टॉपिक है यकृतदाल्योदर। अगर आपको ayurveda में पूछा जाए यकृतदाल्योदर तो आपको Hepatomegaly से कोरिलेट करते हैं, कोरिलेट करके दोनों को एक साथ लिखना है। Liver abscess क्या है, यहाँ पे क्या दिया जो सिलेबस है यकृत विद्रधि करके लिखा, तो देखिए किसी भी आचार्य ने कोई अलग से व्याधि नहीं बोली है यकृत विद्रधि, विद्रधि के अलग भेद ऐसे करके बोल दिए कि विद्रधि वातज है, पित्तज होती है, कफज है, रक्तज है, या ऐसे होती है। तो अलग से यकृत विद्रधि करके कोई ज्यादा एक्सप्लेन नहीं किया है। मॉडर्न में आप उसको Liver abscess से कोरिलेट करते हो तो वो आपने लिखना है मॉडर्न में। Liver abscess क्या है, pus filled mass inside the liver is known as liver abscess, ठीक है। तो हमारी जो Liver abscess होती है उसके मेन थ्री टाइप्स हैं। एक तो होती है पायोजेनिक, दूसरी होती है हमारी एमीबिक और थर्ड होती है फंगल। यानी इन कॉजेज के अकॉर्डिंग बोलती है आप पायोजेनिक, एमीबिक और फंगल। तो पहले हम डिस्कस करते हैं पायोजेनिक Liver abscess को। पायोजेनिक Liver abscess के क्या-क्या कॉजेज हो सकते हैं, तो infection through the portal vein, यानी पोर्टल वेन के थ्रू इन्फेक्शन आ सकता है। वो कब, एक्यूट अपेंडिसाइटिस है पेशेंट को, एक्यूट एमीबिक कोलाइटिस है या फिर अल्सरेटिव कोलाइटिस है, तो क्या हुआ, पोर्टल वेन के थ्रू इन्फेक्शन पहुंच गया। दूसरे इसके क्या कॉजेज हो सकते हैं, एक्सटेंशन ऑफ द एब्सेस, मतलब सब डायफ्रामेटिक एब्सेस थी पेशेंट को तो वो लीवर तक आ गई, तो वो कारण हो सकता है। या फिर एम्पाइमिक थोरेसिस हो सकता है, पेनिट्रेटिंग इंजरीज की वजह से हो सकती है पायोजेनिक एब्सेस, या फिर इन्फेक्शन थ्रू सीबीडी, सीबीडी के थ्रू इन्फेक्शन आया है, तो जैसे स्ट्रक्चर है सीबीडी का या ईआरसीपी जो प्रोसीजर है वो कर रहे थे तो उसके थ्रू इन्फेक्शन आ गया, ये कारण हो सकते हैं।
नेक्स्ट हमारा आता है बाकी कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म जो है पायमिक जो हमारी एब्सेस है उसमें इकोलाई है मेनली, तो उसके बाद जो है वो बैक्टीरियोराइड फ्रेजाइलिस है, स्टेफाइलोकोकस है या स्ट्रेप्टोकोकस है, सीडोमोनास भी हो सकता है। क्लिनिकल फीचर की बात अगर करें तो जो एक्यूट एब्सेस जो होती है हमारे लीवर की वो मल्टीपल देखने को मिलेंगी, एक्यूट वाली मल्टीपल होंगी, क्रॉनिक अगर है पेशेंट को तो वो सिंगल होगी। टेंडर Hepatomegaly मिलेगी इसमें, लो ग्रेड फीवर हो सकता है, हाई ग्रेड फीवर भी हो सकता है, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होगा पेशेंट को। अगर हम बात करें कि आप इसका जो है वो इन्वेस्टिगेशन क्या क्या कराएंगे, तो जब आप सीबीसी कराते हैं पेशेंट का तो उसमें जो है वो टीएलसी बढ़ा हुआ मिलता है, एब्डोमिनल यूएसजी करा सकते हैं आप, चेस्ट एक्सरे करा सकते हैं या फिर स्टूल एग्जामिनेशन करा सकते हैं। ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट में क्या है कि अगर स्मॉल एब्सेस है किसी को, मल्टीपल है और स्मॉल है तो मे बी एंटीबायोटिक से रिस्पॉन्ड करे तो एंटीबायोटिक पेशेंट को चलानी पड़ती है। Then आता है परक्यूटेनियस ड्रेनेज आपको करनी पड़ती है। परक्यूटेनियस आप मतलब जो अल्ट्रासाउंड या सीटी स्कैन से गाइडेड एस्पायरेशन या ड्रेनेज हम कर लेते हैं जो एब्सेस है उसकी, या फिर सर्जिकल मेथड आता है यानी ओपन मेथड जो है लेप्रोटमी करके फिर उसको ड्रेन कर लेते हैं। दूसरी हमारी आती है एमीबिक Liver abscess, मेनली ये ज्यादा देखने को मिलेगी। It is also called tropical abscess, इसको ट्रॉपिकल एब्सेस बोलते हैं। इसका मेन कारण क्या है, एंटअमीबा हिस्टोलिटिका, ठीक है। जो एमीबिक डिसेंट्री होती है ना एंटअमीबा हिस्टोलिटिका की वजह से, तो एमीबिक डिसेंट्री की एज अ कॉम्प्लिकेशन ये प्रेजेंट होगा एमीबिक Liver abscess. इसके क्लिनिकल फीचर क्या मिलेंगे, मेल ज्यादातर अफेक्ट होते हैं, जो अल्कोहल लेते हैं ना मेल ज्यादा अफेक्ट होंगे। Age group twenty to forty year of age जो है वो ज्यादा इन्वॉल्व होगा। ये लो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस वाले पेशेंट को ज्यादा देखने को मिलेगा। सीवियर पेन होगा पेशेंट को राइट हाइपोकॉन्ड्रियम में, और हाई ग्रेड फीवर होगा विद चिल्स एंड राइगर। और थोरेसिक सिम्टम्स की अगर बात करें तो नॉन प्रोडक्टिव कफ हो सकती है पेशेंट को, प्लूरिसी हो सकता है, राइट शोल्डर में पेन हो सकता है। अगर हम बात करें साइंस की तो आप पेशेंट में क्या देखोगे कि एनीमिक मिलेगा आपको पेशेंट, जॉन्डिस भी हो सकता है। और जब आप पाल्पेशन करोगे राइट हाइपोकॉन्ड्रियम की तो लीवर आपको एनलार्ज मिलेगा, मतलब Hepatomegaly मिलेगी, टेंडरनेस होगी वहां पे, इंट्राकोस्टल टेंडरनेस होगी। फिर हम बात करते हैं इसकी भी इन्वेस्टिगेशन में टीएलसी बढ़ा हुआ मिलेगा। स्टूल एग्जामिनेशन जब आप पेशेंट की कराएंगे तो उसमें सिस्ट या फिर ओवा मिलेंगे एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के, तो स्टूल एग्जामिनेशन इंपॉर्टेंट है। जब Liver abscess बन रही है तो उसका कारण कुछ भी हो सकता है ना, वो पायो, पायोजेनिक एब्सेस है या फिर एमीबिक एब्सेस है, तो उसको आपको पता लगाना है तो स्टूल एग्जामिनेशन आप कर सकते हैं। अगर एमीबिक है तो सिस्ट मिलेंगी या ओवा मिलेंगे एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के स्टूल सैंपल में। या फिर सिग्मोइडोस्कोपी करा सकते हैं पेशेंट की कि कहीं अल्सरेटिव कोलाइटिस की वजह से तो नहीं हो रहा, यानी कॉज जानने के लिए एब्डोमिनल यूएसजी कराएंगे या सीटी स्कैन। देन आता है ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट में हमारा कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट क्या है कि एंटअमीबा जो हिस्टोलिटिका है वो उसके लिए हम क्या देंगे, एंटीबायोटिक मेट्रोनिडाजोल देते हैं पेशेंट को 400 टू 800 mg। उसके बाद हम क्या करेंगे, यूएसजी गाइडेड नीडल एस्पायरेशन कर सकते हैं। जैसे अमीबिक Liver abscess है किसी को तो यूएसजी से गाइड होके जो नीडल एस्पिरेशन करते हैं वो, या फिर कोई पेशेंट जो मेट्रोनिडाजोल जिसको कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है उनमें ये प्रोसीजर आपको करना पड़ता है। जैसे फर्स्ट ट्राइमेस्टर है अगर प्रेगनेंसी का तो मेट्रोनिडाजोल आप नहीं दोगे, फिर उसमें ट्रीटमेंट क्या करते हो, यूएसजी गाइडेड नीडल एस्पिरेशन। इसके अलावा सर्जरी कर सकते हैं, यानी ओपन करके फिर ड्रेनेज करना। फिर हमारी आती है इसकी कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकती है, तो एमीबिक पेरिटोनाइटिस हो सकता है पेशेंट को, प्लूरल इफ्यूजन हो सकता है, फिस्टुला फॉर्मेशन हो सकती है, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक हो गया Liver abscess. तो Liver abscess क्या है, a liver abscess is a pus filled mass inside the liver. फिर हमने पढ़ा कि इसके टाइप्स होते हैं पायोजेनिक, एमीबिक और फंगल। फंगल मतलब कैंडिडा के इन्फेक्शन की वजह से, तो पायोजेनिक और एमीबिक मेन है। तो पायोजेनिक के बारे में हमने पहले पढ़ा कि क्या-क्या कॉजेज हो सकते हैं, उसके क्या फीचर मिलेंगे, इन्वेस्टिगेशन क्या कराओगे और ट्रीटमेंट। फिर एमीबिक वाली जो हमारी होती है उसको ट्रॉपिकल बोलते हैं, एंटअमीबा हिस्टोलिटिका की वजह से होती है and almost always a complication of amoebic dysentery. उसके क्लिनिकल फीचर पढ़े, साइंस पढ़े क्या आएंगे, आप क्या देखोगे पेशेंट में, इन्वेस्टिगेशन क्या कराएंगे, ट्रीटमेंट तो उसका भी वैसा ही है, मेट्रोनिडाजोल देंगे आप कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट के तौर पर, यूएसजी गाइडेड नीडल एस्पिरेशन करेंगे। तो ये कब करेंगे, जब पेशेंट को मेट्रा, मेट्रोनिडाजोल कॉन्ट्रा इंडिकेटेड हो तब आप कर सकते हैं, या फिर सर्जरी ओपन ड्रेनेज करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक हो गया यकृत विद्रधि है जो, यानी Liver abscess. नियोप्लाज्म लिखा यानी जो ट्यूमर है लीवर के उसके बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बिनाइन ट्यूमर है जो लीवर के उसके बारे में, ठीक है। बिनाइन ट्यूमर क्या है जो लीवर के हैं उसके लिए बोलते हैं कि they are more frequently diagnosed now with the frequent use of ultrasound. यानी पेशेंट कोई और कंप्लेंट ऐसे लेके आया था, एसिम्टोमेटिक रहते हैं जो बिनाइन ट्यूमर है, मेजोरिटी ऑफ टाइम पे एसिम्टोमेटिक रहते हैं। पेशेंट किसी और चीज के लिए ऐसे यूएसजी करा रहा था तो सडनली ऐसे देखने को मिला। अगर हम बात करें कि जो हमारे बिनाइन ट्यूमर है लीवर के वो कौन-कौन से होते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं हिमेंजियोमा। ये बिनाइन ट्यूमर है लीवर का। हिमेंजियोमा कॉमनेस्ट बिनाइन ट्यूमर है लीवर का। मेजोरिटी यानी 75% केसेस में ये वुमेन्स में देखने को मिलेगा। मोस्ट, मोस्टली जो है ये सॉलिटरी होगा, अकेला ऐसे एक ही ट्यूमर देखने को मिलेगा।
और it may be associated with cavernous haemangioma, जो हमारा at the some other site such as the head and neck region पे ये देखने को मिल सकता है। तो हेड और नेक पे भी है, प्लस में लीवर का भी हेमेंजोमा है। उसके अलावा ये sometime it may cause cardiovascular failure, cardiovascular failure भी कॉज कर सकता है ये जो लीवर का हेमेंजोमा, इसके बारे में कहा गया। अगर हेमेंजोमा बिगर साइज का हो, मतलब एट सेंटीमीटर से ज्यादा है, तो उसके रप्चर के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, ठीक है। फिर हम बात करें इसकी डायग्नोसिस की, तो आपको डिफरेंशियली डायग्नोस करना है इसको हेपेटोमा से, लीवर सिस्ट या फिर Liver abscess से डिफरेंशियली डायग्नोज आपने करना है। ये हमने बात की हेमेंजोमा की। दूसरे और बिनाइन ट्यूमर कौन कौन से हैं हमारे लीवर के, एक आता है हिपैटिक एडेनोमा और फोकल नोडुलर हाइपरप्लेजिया। तो ये हिपैटिक एडेनोमा और फोकल नोडुलर हाइपरप्लेजिया को हम जो है वो थोड़ा डिफरेंस करके याद रखेंगे। जैसे जो हिपैटिक एडिनोमा है वो मोस्टली यंग वुमेन्स में देखने को मिलेगा। दूसरा occurs due to oral contraceptive pill, जैसे फीमेल्स हैं वो जो ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल लेती हैं उनमें ज्यादा होने के चांसेस हैं। जो हमारा हिपैटिक, ये दोनों की बात की गई कि हिपैटिक एडेनोमा और फोकल नोडुलर हाइपर जो प्लेजिया है वो दोनों यंग वुमेन्स में देखने को मिलेंगे। दोनों ही जो जिनमें देखने को मिलेंगे वो ओसीपीज आपको बताएंगी, वो बताएंगी कि ओसीपीज ज्यादा इंटेक करती हैं। फिर जो हिपैटिक एडेनोमा है वो सॉलिटरी मिलता है, अकेला होगा, एक ही होगा। फोकल नोडुलर वाले मल्टीपल देखने को मिलेंगे, ठीक है। आ, इसके जो हिपैटिक एडेनोमा इसमें हेमरेज के, रप्चर के या नेक्रोसिस के चांसेस ज्यादा होते हैं, फोकल नोडुलर वाले में नहीं होता ऐसा, ठीक है। It can undergo malignant changes, hepatic adenoma के बारे में बोला कि ये मैलिग्नेंट चेंजेस हो सकते हैं इसमें, यानी ये है तो बिनाइन लेकिन ये मैलिग्नेंटली भी ट्रांसफॉर्म हो सकता है। लेकिन जो फोकल नोडुलर है ये रेयरली होता है, यानी मैलिग्नेंट में चेंज जो है वो नहीं होता। ये तो हमने बात की जो हमारे बिनाइन ट्यूमर है लीवर के। नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारा जो मेन कार्सिनोमा यानी हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा है। जो हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा के बारे में बोलते हैं, इसकी इटियोलॉजी के बारे में बोलते हैं कि ये जो एचसीसी बोलते हैं हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा, इसके क्या कॉजेज हो सकते हैं। हेपेटाइटिस बी वायरस की वजह से, यानी हेपेटाइटिस इसका एक कॉमन कॉज है, तो हेपेटाइटिस बी है या हेपेटाइटिस सी वायरस की वजह से हो सकता है। सिरोसिस ऑफ लीवर है अगर किसी को, उन वो उसकी वजह से हो सकता है।
एफ्लाटॉक्सिन कंजप्शन की वजह से हो सकता है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जो ज्यादा ले रहे हैं उनको हो सकता है। अदर रिस्क फैक्टर कौन है, जो हैवी अल्कोहल कंजप्ट करते हैं, सिगरेट स्मोकिंग करते हैं, डायबिटीज वाले पेशेंट हैं, हीमोक्रोमेटोसिस है, तो वो रिस्क फैक्टर में है इसके, ठीक है। क्लिनिकल फीचर की अगर हम बात करें तो पहले एज ग्रुप की बात करते हैं, तो मोस्टली इसके इंसिडेंट जो देखने को मिलेंगे 50 ईयर ऑफ एज पे मिलेंगे। मेल ज्यादा अफेक्टेड होते हैं, जो हमारा हिपेटोसेलुलर कार्सिनोमा, इससे मेल ज्यादा इफेक्टिव होंगे जो अल्कोहलिक हैं। A slow growing mass in the right hypochondrium, इसमें क्या सिम्टम देखने को मिलेगा, राइट हाइपोकॉन्ड्रियम एक स्लो ग्रोइंग मास फील होगा और वो हार्ड कंसिस्टेंसी होगी। इरेगुलर सरफेस, आपको जो लीवर है वो एनलार्ज तो हो रहा है बट इरेगुलर सरफेस हो जाएगा उसका और हार्ड होगी कंसिस्टेंसी। इसके अलावा पेशेंट को एनोरेक्सिया होगा, एनीमिया होगा, वेट लॉस होगा, लो ग्रेड फीवर हो सकता है, जॉन्डिस हो सकता है बट इतना ज्यादा कॉमन नहीं है। स्प्रेड है ये जो हमारे हेपेटोमा बोल दो या हिपेटोसेलुलर कार्सिनोमा, इसका स्प्रेड जो है वो डायरेक्ट इन्फिल्ट्रेशन के थ्रू, लिम्फेटिक स्प्रेड भी और ब्लड के थ्रू भी स्प्रेड होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें इसकी इन्वेस्टिगेशन क्या क्या कराएंगे हम, सीबीसी करा सकते हैं, लीवर फंक्शन टेस्ट कराएंगे, एब्डोमिनल यूएसजी करा सकते हैं, सीटी स्कैन कराएंगे, एमआरआई करा सकते हैं। क्लिनिकल फीचर की अगर हम बात करें, जो कार्सिनोमा है लीवर का, सभी के कॉमन फीचर क्या है कि एक मास फील होगा राइट हाइपोकॉन्ड्रियम में, ठीक है। पेशेंट को लॉस ऑफ एपिटाइट हो जाएगा, वेट लॉस होगा, फीवर होगा, जॉन्डिस होगा, जीआई ब्लीडिंग हो सकती है, पोर्टल हाइपरटेंशन का होना, लीवर है जो हार्ड इरेगुलर लगेगा, मैसिवली एनलार्ज मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट ये हमने बता दिया कि इसकी डायग्नोसिस आप कैसे करें, तो क्या क्या इन्वेस्टिगेशन कराएंगे। देन हम बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट की, तो ट्रीटमेंट में क्या है, रिसेक्शन करना होता है हमें, यानी जो लीवर है उसको जो है वो रिसेक्शन कर सकते हैं लीवर का अप टू 3 सेगमेंट्स, और सिस्टमिक कीमोथेरेपी देनी है पेशेंट को, या फिर ट्रांस कैथेटर, आर्टीरियल एम्बोलाइजेशन करते हैं। उसके अलावा percutaneous ethanol ablation, radio frequency ablation या फिर इंजेक्शन ऑक्ट्रियोटाइड। इंजेक्शन ऑक्ट्रियोटाइड ये एक एनालॉग है सोमेटोस्टेटिन्स का, which has been advance cases में यूज करते हैं इंजेक्शन ऑक्ट्रियोटाइड का। ये देखने को मिला है कि अब किसी को इंजेक्शन ऑक्ट्रियोटाइड देते हैं तो जो ट्यूमर का साइज है उसको रिड्यूस करने में हेल्प करता है थोड़ा, तो वो दे सकता है। तो इंजेक्शन ऑक्ट्रियोटाइड हो गया, radio frequency ablation, percutaneous ethanol ablation, resection कर सकते हैं, या फिर सिस्टमिक कीमोथेरेपी आपने पेशेंट को देनी है। तो नियोप्लाज्म यानी ट्यूमर ऑफ लीवर अगर आपको आए लीवर ट्यूमर, तो आपको पहले बिनाइन जो है यानी हेमेंजोमा आता है हमारा उसमें, या फिर फोकल नोडुलर हाइपरप्लेजिया या फिर हिपैटिक एडेनोमा, ये हमारे आते हैं जो बिनाइन है। मैलिग्नेंट वालों में हमारा हिपैटोसेलुलर कार्सिनोमा या हेपेटोमा भी जिसको बोलते हैं वो आता है। तो उसको हमने डिटेल में पढ़ा कि उसका कॉजेज क्या है, उसमें क्लिनिकल फीचर क्या है, स्प्रेड कैसे होता है, इन्वेस्टिगेशन क्या कराते हैं एंड then treatment. ठीक है, तो ये हमारा टॉपिक हो गया लीवर है जो उसका ट्यूमर। पोर्टल हाइपरटेंशन क्या होता है? When the portal venous pressure is more than 15 mm और 20 सेंटीमीटर ऑफ सेलाइन, यानी 50 mm ऑफ Hg से अगर कम ज्यादा हो जाए पोर्टल वीनस प्रेशर, उसको बोलते हैं पोर्टल हाइपरटेंशन होना। ठीक है, क्या होता है, जो वेन्स है हमारी, जो स्टमक, इंटेस्टाइन, स्प्लीन, पेनक्रियाज, इनसे आ रही है, वो मर्ज होके पोर्टल वेन बनाती हैं। फिर ये पोर्टल वेन लीवर के थ्रू जाती हैं, मतलब लीवर में जाएंगी, यानी मेन जो ब्लड सप्लाई है वो पोर्टल वेन 75% of the blood supply of liver जो है वो पोर्टल वेन के थ्रू होती है। तो इसका प्रेशर यानी जो पोर्टल वीनस प्रेशर है अगर वो 15 mm ऑफ Hg से ज्यादा हो जाए, अगर सेलाइन की फॉर्म में करें तो 20 सेंटीमीटर ऑफ सेलाइन से ज्यादा हो जाए, उसको आप बोलते हो पोर्टल हाइपरटेंशन। फिर आते हैं हम इसके कॉजेज पे, ये होता क्यों है। तो इसके पहले है तीन तरह से इसके कॉजेज को डिवाइड करते हैं, pre hepatic causes, hepatic causes and then post hepatic. Pre hepatic का मतलब कि पोर्टल वेन है जो वो लीवर की तरफ आ रही है, तो लीवर में आने से पहले क्या क्या और, और ऑर्गन में क्या क्या डिफॉर्मिटीज हैं जिसकी वजह से पोर्टल हाइपरटेंशन हुआ। तो पहला कॉज हो सकता है इसका स्प्लीनिक वेन है उसमें थ्रोम्बोसिस हो, या पोर्टल वेन में थ्रोम्बोसिस हो जाए, पोर्टल वेन की एजेनेसिस हो। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं हमारे हिपैटिक कॉजेज। हिपैटिक कॉजेज अब यानी पोर्टल वेन का प्रेशर बढ़ रहा है ड्यू टू लीवर, लीवर की कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो सिरोसिस ऑफ लीवर एक कारण हो सकता है, सिस्टोसोमियासिस एक कारण हो सकता है, विल्सन्स डिजीज या फिर हेपेटाइटिस हो पेशेंट को, या कंजेनाइटल हेपेटिक फाइब्रोसिस हो, वो हिपैटिक कॉजेज हो गए हमारे। नेक्स्ट आते हैं post hepatic causes. Post hepatic मतलब लीवर तक सब कुछ ठीक था, वहां से वेन्स जो हमारे ऑर्गन्स हैं वहां से आई, लीवर तक आई, यहाँ तक सब ठीक है, लीवर के आगे कोई प्रॉब्लम है, जैसे कि अगर ट्राइकस्पिड इनकम्पिटेंस हो, कार्डियक फेलियर हो, इंफीरियर वेना केवा है जो उसमें ऑब्स्ट्रक्शन हो, तो वो इसके कारण हो सकते हैं पोर्टल हाइपरटेंशन के। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके क्लिनिकल फीचर की। तो क्लिनिकल फीचर क्या आएंगे पोर्टल हाइपरटेंशन वाले को? वॉमिटिंग हो सकती है, असाइटिस हो सकता है उसको, कंफ्यूजन होगा और जीआई ब्लीडिंग है जो उसके चांसेस बढ़ जाते हैं जीआई ब्लीडिंग के। ठीक है, नेक्स्ट आता है हम इसमें डायग्नोसिस क्या करेंगे, तो पेशेंट की आप फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, उसके बाद आप लीवर फंक्शन टेस्ट करते हैं, hepatic venous pressure gradient HVPG यानी हिपैटिक वीनस प्रेशर ग्रेडियंट वो चेक करेंगे पेशेंट का। उसके अलावा लीवर बायोप्सी कर सकते हैं, स्प्लीनोपोर्टोवीनोग्राफी कर सकते हैं, यूएसजी कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट में हमारा क्या आता है, फार्माकोलॉजिकल थेरेपी की अगर हम बात करें तो बीटा ब्लॉकर्स आप दे सकते हैं पेशेंट को, और प्रोपेनोलॉल है जैसे, पहले तो डाइट है उसको ठीक करना है, मेडिकेशन में हमारा जैसे बीटा ब्लॉकर्स हैं, प्रोपेनोलॉल, इनको दे सकते हैं आप। उसके अलावा एंडोस्कोपिक थेरेपी आती है, यानी एंडोथेरेपी जिसको बोलते हैं, यानी एंडोस्कोपिक बैंड लाइगेशन वो किया जाता है, या फिर स्क्लेरोथेरेपी। डेफिनेशन बतानी है पहले पोर्टल हाइपरटेंशन की क्या होती है, यानी कि जो हमारा पोर्टल वीनस प्रेशर है अगर वो मोर देन 15 mm ऑफ एचजी हो जाए तब आप उसको पोर्टल हाइपरटेंशन बोलते हो। इंट्रोडक्शन में ये भी बता सकते हो कि जो वेन्स हैं जो स्टमक, इंटेस्टाइन, स्प्लीन, पैनक्रियाज इनसे आ रही हैं वो मर्ज होती हैं पोर्टल वेन में, फिर उसकी जो ब्रांचेज हैं उनके थ्रू वो मूव करती है लीवर में। तो 75% of blood supply to the liver is carried out by the portal vein. तो इसमें प्रेशर बढ़ने के क्या-क्या कारण हैं, कॉजेज आपने बताने हैं, प्री हिपैटिक कॉजेज, हिपैटिक कॉजेज और पोस्ट हिपैटिक कॉजेज क्या-क्या हो सकते हैं। क्लिनिकल फीचर में असाइटिस हो जाएगा पेशेंट को, जीआई ब्लीडिंग हो सकती है, वॉमिटिंग या फिर कंफ्यूजन होना। डायग्नोसिस बताना है आप क्या-क्या उसको जो है वो इन्वेस्टिगेशन कराएँगे। देन ट्रीटमेंट में मेडिक-, मेडिसिनल की अगर बात करें तो मेडिसिन में बीटा ब्लॉकर्स दे सकते हैं, लैक्टुलोज, एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं पेशेंट को, बाकी सर्जरी करते हैं या फिर एंडोस्कोपिक जो थेरेपी है स्क्लेरोथेरेपी वो हम पेशेंट की कर सकते हैं।